नमस्कार, आप देख रहे हैं ek news 24 और मैं हूं स्वाति आपके साथ। बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar आज यानी कि मंगलवार को अचानक राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर से मुलाकात करने उनके आवास पहुंचे हैं। आपको बता दें कि लोकसभा चुनाव खत्म होने के बाद देश में नई सरकार बनने के बाद और अगले साल यानी कि 2025 में बिहार में विधानसभा चुनाव होने वाला है, उससे पहले राज्यपाल के साथ Nitish Kumar की ये पहली मुलाकात है और इस मुलाकात को काफी अहम माना जा रहा है क्योंकि अगले साल बिहार में विधानसभा का चुनाव होने वाला है और दोनों नेताओं की इस मुलाकात को इससे भी जोड़ा जा रहा है कि राज्यपाल से यही वजह है कि Nitish Kumar अचानक मिलने पहुंचे हैं। और आपको बता दें कि 40 मिनट तक दोनों के बीच बातचीत हुई और क्या कुछ इस मुलाकात में खास रहा है, चलिए हम आपको खबर में विस्तार से बताते हैं। बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar मंगलवार को यानी कि आज अचानक राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर से मिलने पहुंचे। बिहार विधानसभा चुनाव से पहले और केंद्र में नई सरकार बनने के बाद सीएम Nitish Kumar ने राज्यपाल से पहली मुलाकात की है। करीब 40 मिनट तक हुई इस मुलाकात को बेहद अहम माना जा रहा है। बताया जा रहा है कि राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर और सीएम Nitish Kumar के बीच हुई इस मुलाकात के दौरान बिहार और देश के राजनीतिक मुद्दों समेत अन्य विषयों पर बातचीत हुई है। बता दें कि बिहार में 2025 में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। ऐसे में एनडीए ने बिहार में चुनाव की तैयारी अभी से ही शुरू कर दी है। राज्यपाल और सीएम Nitish Kumar की इस मुलाकात को बिहार विधानसभा चुनाव से भी जोड़कर देखा जा रहा है। हालांकि इस मुलाकात के क्या मायने हैं ये तो आने वाले दिनों में ही पता चलेगा, लेकिन पटना में हो रही बारिश के बीच सीएम Nitish Kumar का राज्यपाल से मिलने जाना काफी अहम हो जाता है। Nitish Kumar के राज्यपाल से मुलाकात के बाद ये चर्चा भी होने लगी है कि बिहार में फिर से कुछ बड़ा होने वाला है। जानकारी के अनुसार राज्यपाल और सीएम Nitish Kumar के बीच हुई इस मुलाकात के दौरान विश्वविद्यालय के कुलपति नियुक्ति, कई विश्वविद्यालयों में कंसल्टेंट की नियुक्ति, बिहार के राजनीतिक हालात व प्रदेश के अन्य मुद्दों को लेकर बातचीत हुई है। बता दें कि सीएम Nitish Kumar इससे पहले भी राजभवन जाकर राज्यपाल से मुलाकात करते रहे हैं। पुराने ट्रैक रिकॉर्ड को देखें तो सीएम Nitish Kumar की राज्यपाल से मुलाकात के बाद बिहार में सियासी हलचल तेजी हो जाती है। ऐसे में इस बार भी जब Nitish Kumar राज्यपाल से मिलने पहुंचे हैं तो बिहार के सियासी गलियारे में गहमा गहमी बढ़ गई है। तो जैसा कि आपने सुना, एक बार फिर से अचानक बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar बिहार के राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर से मिलने उनके आवास पहुंचते हैं और दोनों के बीच करीब 40 मिनट तक बातचीत होती है और इस बातचीत को, इस बैठक को अब विधानसभा चुनाव से जोड़ा जा रहा है। हालांकि दूसरी ओर तो ये भी दावा किया जा रहा है कि जब भी Nitish Kumar राजभवन पहुंचते हैं, राज्यपाल से मुलाकात करते हैं तो बिहार की सियासी हलचल जो है वो तेज हो जाती है। क्या इस बार भी बिहार में कुछ बड़ा होने वाला है? क्योंकि Nitish Kumar का यह अचानक राज्यपाल से मुलाकात करना, इसके कई मायने निकल रहे हैं। हालांकि अभी कुछ भी स्पष्ट नहीं हो पाया है।
कहा जा रहा है कि अगले साल 2025 में बिहार में विधानसभा का चुनाव होने वाला है और यही वजह है क्योंकि एनडीए गठबंधन अभी से ही तैयारियों में जुटी हुई है और इस बार बिहार में भी विधानसभा चुनाव में एनडीए गठबंधन कोई रिस्क नहीं लेना चाहती है और यही वजह है कि Nitish Kumar राज्यपाल से मिलने अचानक पहुंचे हैं। फिलहाल इस वक्त की खबर में इतना ही और ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे YouTube channel ek news 24 को सब्सक्राइब कर लें। यदि आप हमें फेसबुक पर देख पा रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो करें। धन्यवाद।